नमस्कार दोस्तों, UPSC हिंदी के स्टडी प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। और ghatnasar के चार लेक्चर्स अभी तक आ चुके हैं और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा उसको प्यार दिया है। पहला लेक्चर मुझे लगता है कि इक्कीस बाईस हज़ार रुपये बोल रहा हूँ, इक्कीस बाईस हज़ार टोटल व्यूज़ हुए हैं उसके, और आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हो। इसीलिए जितने भी हैंड रिटन नोट्स थे तीन लेक्चर तक के, यानी कि नेशनल, इंटरनेशनल और ECONOMIC न्यूज़ तक के, उसके hand written notes already provide किए जा चुके हैं। आपको स्पेलिंग में लिखना है टेलीग्राम चैनल पर G H A T N A S A A R, सार, ठीक है।
ठीक है, फिर अगली न्यूज़ जो है इसमें है वो है कि उत्तर प्रदेश के एक किसी स्थान पर इंडो एशियन उद्यम प्राइवेट लिमिटेड IRRPL ने भारतीय सेना को सत्ताईस हजार A K two zero three assault rifle सौंपी है। तो करेवा के अमेठी में, मतलब करेवा के अमेठी में प्रोडक्शन हो रहा है ए के टू जीरो सेवन का, जैसे ए टू जीरो थ्री का, यानी कि ए के फोर्टी सेवन का नाम आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। उसी तरीके से A K two zero three assault rifles जो है आपकी करेवा के अमेठी में बन रही है। अगली प्रश्न, अगला जो न्यूज़ है वो है उत्तर प्रदेश की सोनिया अग्रवाल ने सात से बारह वर्ष की आयु के बच्चों का किस नाम से भारत का पहला वित्तीय साक्षरता और उद्यमिता कार्यक्रम लॉन्च किया है? तो उसका नाम है little futures founders, little futures founders, ठीक है। तो नाम याद रखिएगा, सोनिया अग्रवाल ने सात से बारह वर्ष आयु के बच्चों का किस नाम से भारत में पहला वित्तीय साक्षरता और उद्यमिता कार्यक्रम जो है उसको लॉन्च किया है, लिटिल फ्यूचर्स फाउंडर्स। उत्तर प्रदेश में कहां पर देश की पहली digital cyber forensic lab, digital के साथ साथ साइबर फॉरेंसिक लैब है ये, जिसकी स्थापना की जाएगी, तो इसका उत्तर है नोएडा में, ठीक है, इसको लिख लीजिएगा, नोएडा में जो है ये स्टार्ट की जाएगी। अगला है नोएडा में उत्तर प्रदेश, सॉरी अच्छा यही उत्तर नीचे आ गया है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां देश का पहला बैटरी चालित टावर वैगन बनाया जाएगा वो है कानपुर। तो क्या होगा यहाँ पर, बैटरी चालित टावर वैगन बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश का वह स्थान जहां हाल ही में भारतीय वायुसेना द्वारा भीष्म पोर्टेबल हॉस्पिटल का परीक्षण किया गया, उसका नाम है आगरा। और ये जो भीष्म पोर्टेबल हॉस्पिटल है दोस्तों, ये आपके एग्जामिनेशन में आपको देखने को जरूर मिल जाएगा। मैं आ, मुझे लगता है कि सेवेंटी परसेंट चांस है यूपीपीसीएस या यूपीआरओ के एग्जाम में जरूर ही ये आपको देखने को मिलेगा कि भीष्म पोर्टल या भीष्म हॉस्पिटल जो पोर्टेबल है वो क्या है, सॉरी भीष्म पोर्टल नहीं, भीष्म पोर्टेबल हॉस्पिटल क्या है, ठीक है। अगला जो आपका यहाँ पर न्यूज़ है वो है वेस्ट टू वंडर पार्क बनाया जाना है। कहाँ बनाया जाना है? तो वो प्रयागराज जिले में बनाया जाना है। फिर अगला एक इसी में प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का एक जिला है जहाँ पर कछुआ संरक्षण रिजर्व बनाने की घोषणा की गई है, वो है गोंडा, ठीक है। अगला फिर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में मारुति सुजुकी इंडिया, तो यहाँ से न्यूज़ कुछ गलत लिख दी गई है, कोई बात नहीं, देख लीजिएगा। उत्तर प्रदेश के किस जिले में मारुति इंडिया का पहला automated driving test track बनाया गया है? अयोध्या में बनाया गया है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, फिर से मैं पढ़ दे रहा हूँ। उत्तर प्रदेश के किस जिले में मारुति सुजुकी इंडिया का पहला ऑटोमेटेड ड्राइविंग टेस्ट ट्रैक बनाया गया है? तो नाम है अयोध्या में बनाया गया है। इसके बाद है प्रोजेक्ट प्रवीण को लेकर के एक प्रश्न है कि हाल ही में प्रोजेक्ट प्रवीण के तहत उत्तर प्रदेश में कितने छात्रों का कौशल प्रशिक्षण प्रारंभ किया गया है? तो टोटल इकसठ हजार छात्रों का कौशल प्रशिक्षण प्रारंभ किया गया है, मतलब स्किल ट्रेनिंग जो उनकी है वो प्रोजेक्ट प्रवीण के तहत उत्तर प्रदेश में शुरू की गई है। उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में सूखे की निगरानी के लिए वेदर स्टेशन स्थापित किया जा रहा है?
वेदर स्टेशन स्थापित किया जा रहा है, तो बुंदेलखंड क्षेत्र में स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। हाल ही में किस कंपनी ने उत्तर प्रदेश के नोएडा में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सिटी के निर्माण का टेंडर जीता है? तो ये बे व्यू प्रोजेक्ट जो है उसने उत्तर प्रदेश में जो नोएडा में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सिटी बनने वाली है उसका टेंडर, निर्माण टेंडर जीता है। 19 फरवरी को प्रधानमंत्री मोदी ने लखनऊ में आयोजित ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी 4.0 या 4.0 में उत्तर प्रदेश के में कितने करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शुभारंभ किया? तो 10 लाख करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शुभारंभ किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फरवरी में आए हुए थे लखनऊ और वहां पर ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी चल रही थी, ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी चल रही थी 4.0, ठीक है, चौथा संस्करण, और उसमें उत्तर प्रदेश की कुल 10 लाख करोड़ रुपए की परियोजनाओं का इन्होंने शुभारंभ किया। उत्तर प्रदेश के उस जिले का नाम बताना है जहां प्रधानमंत्री मोदी ने कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया है, तो मंदिर का नाम है संभल, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो इसके बारे में भी मैं एक फैक्ट बताया था। देखिए अब बेसिकली अब जो न्यूज़ आएंगी, चाहे ये यूपी से रिलेटेड है या फिर इसके बाद की न्यूज़ हम लोग पढ़ेंगे, उसमें से कुछ सेक्शन को छोड़ दिया जाए, जैसे कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स को छोड़ दिया जाए, कुछ स्पोर्ट्स की न्यूज़ को छोड़ दिया जाए और कुछ लोग की डेथ हो गई उनको छोड़ दिया जाए, तो मोस्टली चीज़ें हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, या फिर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय आर्थिकी या फिर उत्तर प्रदेश के बजट के अंतर्गत। तो चीज़ें एक तरीके से रिकैपिचुलेट हो रही हैं, यानी कि आपका रिकैप चल रहा है जिसको बोलते हैं। तो संभल वो स्थान है जहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी आए और श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया। उत्तर प्रदेश में थ्री डी शहरी स्थानिक विविन विन, ठीक है, तो जो अगली खबर है वो है उत्तर प्रदेश में थ्री डी शहरी स्थानिक डिजिटल ट्विन, ठीक है, विविन विन नहीं है, डिजिटल ट्विन, डिजिटल ट्विन विकसित करने वाला देश का पहला शहर कौन सा है? तो डिजिटल ट्विन विकसित करने वाला, थ्री डी शहरी स्थानिक डिजिटल ट्विन विकसित करने वाला वाराणसी जो है वो देश का पहला शहर है। ये प्रश्न इस तरह के पूछे जा सकते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उत्तर प्रदेश में वह शहर जहां रामायण वैल म्यूजियम का, वैक्स म्यूजियम बेसिकली ये होगा, वैक्स म्यूजियम का शुभारंभ किया गया है, तो अयोध्या में स्टार्ट किया गया है। अगली खबर है कि 5 से 7 जनवरी 2024 के बीच, ठीक है, 5 से 7 जनवरी 2024 के बीच उत्तर प्रदेश में कहां पर नो योर आर्मी फेस्टिवल, ठीक है, तो नो योर आर्मी फेस्टिवल 2024 का आयोजन किया गया है, तो वो है लखनऊ। वहीं जनवरी 2024 की बात करें तो अमेरिका विमानन निर्माता कंपनी है बोइंग, उसने कलपुर्जों की आपूर्ति के लिए अपना पहला वितरण यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर खोला है। उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर खोला है? तो खुर्जा में जो है खोला है। तो ये पॉइंट भी याद रखिएगा कि अमेरिका की विना विमानन मतलब विमान बनाती है बोइंग कंपनी, उसने अपने कल पुर्जों के निर्माण के लिए या आपूर्ति के लिए, डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एक वितरण केंद्र खोला हुआ है उत्तर प्रदेश में, कहाँ पर? खुर्जा में। अगला यहीं से स्टार्ट होता है कि उत्तर प्रदेश का पहला डीएनए बैंक कहाँ पर खोला गया है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी खोला गया है आपके बीएचयू वाराणसी में खोला गया है। अगली खबर फिर यहाँ से स्टार्ट होती है कि जनवरी 2024 में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2023 में उत्तर प्रदेश के किन दो शहरों को सबसे स्वच्छ गंगा शहर का दर्जा मिला, तो वाराणसी और प्रयागराज को उत्तर प्रदेश के दो सबसे स्वच्छ गंगा शहरों का जो है दर्जा मिला है। अगला प्रश्न, मतलब अगला जो खबर है वो है यहाँ पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कौन से शहर को राज्य के पहले फ्लोटिंग वातानुकूलित रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। इस तरह के प्रश्न भी पूछे जाते हैं यूपी पीसीएस में खास करके कि योगी आदित्यनाथ ने किस शहर में राज्य के पहले फ्लोटिंग और एसी कूल्ड है यानी कि वातानुकूलित रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया है, तो नाम है उसका प्रयागराज। ठीक है, फिर अगली खबर है कि जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश के किस धार्मिक स्थल पर बनने वाले हनुमानगढ़ी बेसन के लड्डू को जीआई टैग दिया गया है। तो जो लोग हनुमानगढ़ी गए होंगे या अयोध्या गए होंगे उनको पता है कि हनुमानगढ़ी कहाँ पर है और वहीं पर जो बेसन के लड्डू बनते हैं उन्हें जीआई टैग मिला हुआ है। काफ़ी अच्छे लड्डू होते हैं हनुमानगढ़ी के। अगला है प्रश्न यहाँ पर कि केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित भारत का प्रथम गौ अभ्यारण्य बनाया गया है। ठीक है, तो गौ अभ्यारण्य जो बन रहा है, ठीक है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनाने का निर्णय लिया गया है, तो मुजफ्फरनगर के तुगलकपुर में जो है बनाया जा रहा है। तो ये भी याद रखना है, उधर एंशियंट में भी हम लोग तुगलक ही पढ़ रहे थे कल, तो मुजफ्फरनगर के तुगलकपुर में गौ अभ्यारण्य बन रहा है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। ठीक है, अगला जो है वो है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने जनवरी 2024 में किन दो प्रतिष्ठित हस्तियों को उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान दिया है, तो डॉक्टर रितु हैं जो कि वैज्ञानिक हैं और नवीन हैं जो कि उद्यमी हैं। तो डॉक्टर रितु और नवीन अपने आसपास कोई दोस्त हो या फिर दोस्त के दोस्त हो या घर में कोई हो, तो उस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि इन्हीं दो बंदों को उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान मिला है, डॉक्टर रितु को मिला है और नवीन को मिला है। ठीक है, अगला आता है कि फैशन टेक्नोलॉजी संस्थान, राष्ट्रीय फैशन टेक्नोलॉजी, इसको निफ्ट बोलते हैं, national institute of fashion technology, उसकी खुलने की घोषणा हुई है या स्थापना की घोषणा हुई है बजट 2024-25 में। तो कहाँ स्थापना की बात हो रही थी, तो वाराणसी में स्थापना की बात हो रही थी। अगला है कि उत्तर प्रदेश राज्य में किस क्षेत्र को सर्वाधिक बजट आवंटित किया गया है, तो जब मैं पढ़ा रहा था तो भी मैंने बताया था कि एजुकेशन फील्ड जो है या शिक्षा का क्षेत्र जो है उसमें सर्वाधिक बजट छिहत्तर हज़ार पैंतीस करोड़ रुपए जो है टोटल आवंटित किए गए हैं। ठीक है, देखिए ये खबरें वो होती हैं जो डायरेक्टली वन लाइनर पढ़ने पे याद नहीं होंगी। मैं आपसे सीधे बता रहा हूँ, जो लोग भी लेक्चर पढ़ना शुरू किए होंगे टोटल पंद्रह मिनट बीता है और वो लोग बोर हो गए होंगे, ये बट ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि ये सारी खबरें जो वन लाइनर के माध्यम से होती हैं वो आपको तभी याद होंगी जब आप लोग एलेबोरेटिव यानी कि चार लेक्चर्स जो हो चुके हैं उन्हें ठीक तरह से देख लो।
वो बड़े लेक्चर्स हैं, मैं मानता हूँ एक घंटे सवा घंटे के लेक्चर्स हैं, लेकिन वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। एक बारी इन्वेस्टमेंट उस पर करिए और फिर खुद से रीड करिए समसामयिकी घटनासार लेकर के, या जो इसका पीडीएफ मिल रहा है वो टेलीग्राम चैनल UPSC हिंदी से डाउनलोड करके या प्रिंट आउट करा लीजिए, अपने नज़दीकी दुकान पर भी आपके मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ से ले करके एक बारी पूरा रीडिंग करिए। जब चारों सेक्शन की आप रीडिंग कर लोगे और उसके बाद ये वन लाइनर पढ़ने जाओगे तो आपको मोस्टली वन लाइनर्स ऐसे लगेंगे जैसे पहले से पढ़े हुए हैं या तुरंत याद हो जाएंगे, ठीक है। तो वन लाइनर डायरेक्ट पढ़ने से याद नहीं होते, या फिर ग्रुप में स्टडी करिए, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं पीयर लर्निंग। तो दो तीन लोग मिलिए और फिर इस तरह के वन लाइनर्स पढ़िए और तुरंत रिवाइज करिए। जैसे अगर एक घंटा वन लाइनर पढ़ा तो कोशिश करो कि 20 मिनट में तुरंत रिवाइज करेंगे और फिर उसके बाद वहां से हटेंगे, ठीक है। तो इस तरह से स्ट्रेटेजी बना करके ही वन लाइनर पढ़े जा सकते हैं। परीक्षा को कम समय दिन, कम समय बचा है, मुझे लगता है कि 50 दिन से भी कम बच रहे हैं, तो ठीक तरह से रिवीजन करिए, क्योंकि आई दृष्टि आते ही फिर उस पर टूट पड़ना है, उसको पूरी तरह से रिवाइज करना। और जो लोग ये चार लेक्चर देखे होंगे और हमारी मंथली जो इनिशिएटिव है वो भी देखे होंगे, उसके साथ साथ अभी सेक्शनल न्यूज़ लाने वाला हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि मंथ की न्यूज़ पहले करा दूँ, जो जुलाई अगस्त सितंबर है महीने, उनकी पहले करा दूँ। तो ये सारी न्यूज़ देखने के बाद आई दृष्टि बिल्कुल हवा हो जाएगी। कुछ पॉइंट्स ऐसे होंगे जो एक्स्ट्रा होंगे, नहीं तो मोस्टली चीज़ें पढ़ी हुई रहेंगी, ठीक है। तो चलिए, थोड़ा सा आप लोगों को पॉज भी मिल गया और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर ज्ञान भी दे दिया। अगला जो खबर है वो है 5 फरवरी 2024 को उत्तर प्रदेश में वित्त मंत्री मुकेश खन्ना ने 2024-25 का राज्य बजट जो है पेश किया। कितने करोड़ रुपए का अब तक का सबसे बड़ा राज्य बजट पेश किया गया? तो 7.36, ठीक है, ऐसे याद कर लो, सेवन पॉइंट नहीं, सात लाख छत्तीस हज़ार चार सौ अड़तीस करोड़ रुपए का जो है राज्य बजट पेश किया गया, ठीक है। चलिए, इसके बाद का जो सेक्शन है हम लोग का वो आता है समसामयिक अर्धवार्षिकी। तो अब देखिए, अर्धवार्षिकी में सारी चीज़ें नहीं पढ़नी है, मैंने यहाँ पर नोट्स जो है प्रॉपर दे दिया है और जितनी चीज़ें बताऊंगा उतनी ही चीज़ें पढ़ते हुए आगे चलेंगे हम लोग, ठीक। तो बात आती है सबसे पहले कपिल दुआ की। डॉक्टर कपिल दुआ कौन है, इनके बारे में समझ लीजिए कि ये काफ़ी अनुभवी हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी के पायोनियर है, मतलब कि एक तरह से अग्रणी है। तो वही मैंने लिखा है लीड हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन, ठीक है, जो कि इनको Asian association association of hair restoration surgeon के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। Asian association of hair restoration surgeon के रूप में कपिल दुआ को चुना गया है। लेस इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लेकिन फिर भी चूंकि ये घोषणा चीन में हुई है, आठवीं जो double A H R H S H R S की बैठक हुई थी उसमें हुई है, तो ये थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। दूसरा जो है न्यूज़ वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके कंपेरिजन में। नाम है काम्या कार, कार्तिकेयन। भारत की जो काम्या कार्तिकेयन है वो अपने पिता एस कार्तिकेयन के साथ माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई पूरी की है। भारत में सबसे युवा पर्वतरोही बन गई है। मई में इन्होंने ये काम किया है। ये उपलब्धि मात्र 16 साल 9 महीने की उम्र में ही इन्होंने अर्जित कर ली है। इसके पूर्व जो ये रिकॉर्ड था वो अर्जुन वाजपेयी के नाम था, जिन्होंने 17 साल 345 दिन में ये रिकॉर्ड पूरा किया था, ठीक है। तो काम्या कार्तिकेयन जो है ये नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हो सकता है कि एग्जामिनेशन में कहीं ना कहीं देखने को मिल जाए। तो याद रखिएगा काम्या कार्तिकेयन जो है भारत की सबसे युवा पर्वतरोही है जो अपने पिता एस कार्तिकेयन के साथ माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई पूरी की है। अब देखिए, अब जो प्रश्न आने लगे हैं वो डायरेक्टली नहीं पूछते हैं कि निम्न में से कौन सा व्यक्तित्व है या व्यक्ति है या महिला है जिसने सबसे कम उम्र में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई पूरी करने का वो कर दिया, रिकॉर्ड बना लिया, ठीक है। अब ऐसे प्रश्न नहीं पूछते, प्रश्न ऐसे पूछेगा कि काम्या कार्तिकेयन जिन्होंने अपने पिता एस कार्तिकेयन, नहीं ऐसे पूछेगा कि काम्या कार्तिकेयन जो कि सबसे युवा पर्वतरोही बन गई हैं के बारे में दिए गए कथनों में से कौन सा सही है। पहला कथन कि ये इन्होंने यह उपलब्धि 16 साल 9 महीने की उम्र में अर्जित की है। दूसरा स्टेटमेंट, इन्होंने अर्जुन वाजपेयी जो कि नोएडा के रहने वाले थे उनके रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। और तीसरा स्टेटमेंट, इन्होंने ये जो पर्वत की चढ़ाई है अपने पिता एस कार्तिकेयन के साथ पूरी की है, ठीक। तो अब देखिए होता क्या है कि उस समय जब दिमाग लगाओगे तो एक बारी में आप मान लोगे कि चलो युवा पर्वतरोही बन गई थी, ठीक है। दूसरा भी पॉइंट मान लोगे कि चलो नोएडा के अर्जुन वाजपेयी थे, उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया। लेकिन जो पिता वाला बात आती है ना कि एस कार्तिकेयन के साथ में चढ़ी, तो आपको लगेगा कि यार यार किसके बाप चढ़ते हैं किसके साथ या किसके पिताजी चढ़ते हैं साथ में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा खटकने लगेगा और वहाँ पर क्वेश्चन गलत होते हैं। तो यूपीपीसीएस अब डायरेक्टली प्रश्न पूछना बंद कर दिया है। मुझे तो लगता है कि यूपीपीसीएस से टफ क्वेश्चन ना यूपीआरओ के पेपर बनाए जा रहे हैं, तो यूपीआरओ वाले ज़्यादा सावधान रहेंगे रादर पीसीएस वाले। वो कहना आसान है कि 60 में 60 हिंदी ला दो, मुझे मार्कशीट दिखा दीजिए कितने लोग जो आपसे ऐसे बहसते हैं कि 60 में 60 हिंदी कर लो और साठ, एक सौ बीस में 60 जीएस कर लो, ठीक है। तो ये चीज़ें तो इस प्रकार जो है प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगला है करीना कपूर। करीना कपूर को क्या मिल गया है, ठीक है। तो करीना कपूर को सैफ अली तो मिल ही गए थे यार, क्या तुम लोग भी बात करो, काफ़ी पहले की बात है। यूनिसेफ की नेशनल एम्बेसडर बन गई है, ये पॉइंट याद रखना है, ठीक है। तो करीना कपूर क्या बनी है, यूनिसेफ की नेशनल एम्बेसडर बन गई है। यूनिसेफ क्या होता है, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड, इसको बोलते हैं यूनिसेफ, ठीक है। तो यूनिसेफ इंडिया की बनी है, ठीक है। ये क्या बनी है, नेशनल एम्बेसडर बनी है, ठीक है। अब अगला प्रश्न आता है मुनीब अमीन भट्ट। तो मुनीब अमीन भट्ट कौन है, तो दक्षिण कश्मीर में कुलगाम जिले के जंगलपुरा गांव के रहने वाले कश्मीरी व्यक्ति हैं जो कि साइबर सिक्योरिटी रिसर्चर भी हैं। मुनीब अमीन भट्ट, उन्हें नासा के सिस्टम में विद्यमान उन कमियों को खोज दिया है जो कि डाटा लीक का होने का कारण बन सकती थी। अब मुनीब के इस उल्लेखनीय योगदान के कारण जो है National Aeronautics and Space Administration NASA ने उन्हें हॉल ऑफ फेम में प्रवेश दिया है। नासा से पहले एप्पल ने भी उन्हें हॉल ऑफ फेम में शामिल किया था। तो याद रखिएगा कि किया क्या है, होता क्या है कि जैसे गूगल खुद से ये ऑफर करती है कि तुम मेरे अंदर सिस्टम में कोई बग खोज दो। जैसे जो गूगल हम ऑपरेट करते हैं तो उसमें अगर कोई बग खोज दिया जाए या कोई ऐसी चीज़ या कोई ऐसी कमी खोज दिया जाए जो कि लोगों के दिमाग में नहीं आ रही है, ठीक है, तो गूगल उस पर रिकॉग्नाइज करता है कि मतलब आप बहुत योग्य व्यक्ति हो तब आप बग खोज सकते हो। बस ऐसे समझ लो कि किसी की कमी को बता दो। तो ये जो है मुनीब भट्ट ने कर दिखाया है, मुनीब अमीन भट्ट, इन्होंने साइबर सिक्योरिटी रिसर्चर ने नासा के सिस्टम में विद्यमान जो कमियां थी उसको खोज निकाला है। बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूं क्योंकि इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं। फिर नासा ने उनको हॉल ऑफ फेम दिया और इसके पहले एप्पल भी हॉल ऑफ फेम दे चुका है। अगला नाम है रुचिरा कंबोज का, तो काफ़ी सुना नाम हो सकता है क्योंकि काफ़ी टाइम से जो है ये बहुत यूनेस्को में और यूएन में काम कर चुकी हैं। रुचिरा कंबोज को 1 जून 2024 को संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएन में कार्यरत भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि सेवानिवृत्ति हो गई, सेवानिवृत्त हो गई हैं, यहाँ से यहाँ से रिटायर हो गई हैं। 87 बैच की विदेश सचिव सेवा मतलब विदेश सेवा में अधिकारी थी ये, और संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में उन्होंने अगस्त 2022 से लेकर के अभी 31 मार्च तक उन्होंने काम किया, 31 मई 2024 तक, सॉरी, ठीक है। इसके पहले वो यूनेस्को में भी भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में काम कर चुकी थी। तो रुचिरा कंबोज जो है यूएन में भारत की पहली महिला स्थायी प्रतिनिधि थी जो कि रिटायर हो गई, ठीक है, तो रिटायर हो चुकी हैं, ये चीज़ याद रखेंगे। अगला है Albert S Ruddy. Albert S Ruddy कौन है? तो ऑस्कर विजेता है। The Godfather million dollar baby के लिए ऑस्कर मिला था इनको। कनेडियाई अमेरिकन फिल्म बनाते हैं और टीवी निर्माता भी थे। 94 ईयर के थे, इनकी डेथ हो गई है, तो याद रखना है कि इन बुक जो इनकी फिल्म है द गॉड फादर है, इस नाम से गेम भी आते हैं, तो अल्बर्ट एस रूडी, ठीक है, फिल्म निर्माता है। अगला है पीटर हिग्स, जो कि भौतिक विज्ञानी थे। आपको पता भी होगा हिग्स बोसॉन करके जो पार्टिकल, गॉड पार्टिकल खोजा गया था वो इन्हीं के नाम पर था। ब्रिटिश यानी कि ब्रिटेन के हैं, निधन हो चुका है इनका, और गॉड पार्टिकल के लिए जाने जाते हैं, ठीक है, तो इनका भी नाम जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला है ज्योति रात्रे, ठीक है, तो एक चीज़ और मैं कुछ कुछ नोट कर दूं क्योंकि मैंने जब इस बार का आरओ का पेपर देखा तो मेरा दिमाग जो है थोड़ा सा हिल गया। तो 8 अप्रैल को इनकी डेथ हुई है और जो रूडी हैं उनकी जो डेथ हुई है वो आपका मई में हुई है, ठीक है, मई में 2024 में इनकी डेथ हुई है, ये चीज़ याद रखेंगे। फिर आते हैं ज्योति रात्रे। ज्योति रात्रे कौन है? तो 55 वर्षीय हैं ये ज्योति रात्रे जी, मतलब थी, और एक इसकी इनके बारे में अच्छा थी नहीं है। 19 मई 2024 को मध्य प्रदेश की 55 वर्षीय उद्यमी है और फिनटेक यानी कि फाइनेंशियल जो टेक्निकल असिस्टेंस देखते हैं, जैसे ग्रो हो गई और और भी कंपनीज जो होती हैं, एंजल वन हो गई, तो ये सब फिनटेक कंपनीज हैं। तो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय महिला बन गई हैं, जिनका नाम है ज्योति रात्रे, ठीक है। तो एमपी की हैं, 55 वर्ष की हैं, सर्वाधिक उम्र में भारतीय महिला जो कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ गई हैं, ठीक है। अगला आता है जिनका नाम है कामी सीता रीता शेरपा, जो कि 30वीं बार माउंट एवरेस्ट जो है चढ़ गई हैं और 39 बार 8000 से ऊपर अलग अलग माउंटेन टोटल चढ़ी हैं। तो इनको जो है known as a Everest man, तो इनको एवरेस्ट मैन भी कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा रीता शेरपा नाम है इनका, ठीक है। अगला जो है इसमें मालती जोशी का है, लेखिका थी जिनकी डेथ हो गई है 15 मई 2024 को, इससे ज़्यादा आपको नहीं जानना है। और मालती जोशी की कुछ जो कहानियां हैं जिसमें मालवा की मीरा के नाम से लोकप्रिय एक कहानी थी, ठीक है। तो इनको पद्मश्री भी इसी के लिए मिल चुका है। इसके अलावा इन्होंने हिंदी में बहुत सारा काम किया है। एक घर सपनों का पटा पटाक्षेप, पराजय, मध्यांतर इत्यादि चीज़ें, वो सब नहीं जानना है, बस ये जानना है कि डेथ हुई है इनकी पंद्रह मई 2024 को और माल, मालवा की मीरा, मालवा की मीरा इनकी एक कृति थी जिसके लिए इनको पद्मश्री मिला है। अगला है जिनका नाम है आपका स्क्रीन बोर्ड पे दिख भी रहा होगा आपको स्क्रीन पे कि फली सैम नरीमन है, संविधान विशेषज्ञ थी, ठीक है, एडवोकेट भी रही हैं सुप्रीम कोर्ट में, इनकी डेथ हो गई है। बस इतना चीज़ें जाननी है इनके बारे में, ठीक है। फरवरी 2024 में डेथ हुई है, ये भी पॉइंट याद रखेंगे, फरवरी 2024 में इनकी डेथ हुई है। अरुण योगीराज, तो कर्नाटक में मैसूर के प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं अरुण योगीराज, इनके द्वारा भगवान राम की इक्यावन इंच की मूर्ति बनाई गई है, ये चीज़ याद रखना है। हालांकि पत्थर तो बहुत बड़ा लेकर के आए थे, लेकिन इक्यावन इंच की मूर्ति हमको लगता है टूट गया था क्या, थोड़ा कुछ गड़बड़ी हो गई थी, तो इक्यावन इंच की जो है मूर्ति इन्होंने बनाई है, सॉरी मतलब उस पर कोई कमेंट नहीं करना है। इक्यावन इंच की बहुत अच्छी प्रतिमा बनाई है, आपने देखा भी होगा। 200 किलोग्राम वजन वाली मूर्ति है, जिसमें 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा हुआ और वहाँ पर नरेंद्र मोदी हमारे प्रधानमंत्री जो है वो पहुँचे हुए थे। इसके साथ ही अरुण योगीराज ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 30 फीट की प्रतिमा बनाई है, जो कि इंडिया गेट पर स्थापित की गई है। तो ये चीज़ याद रखिएगा अरुण योगीराज के बारे में। भगवान श्री राम की इक्यावन इंच की बनाई है और सुभाष चंद्र बोस की भी प्रतिमा बनाई है। प्रभा अत्रे, प्रभा अत्रे की मृत्यु हो गई है तेरह जनवरी को। तो हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायिका हैं, हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायिका हैं, ठीक है, किराना घराने की, जिनकी डेथ हो गई है। मुनव्वर राणा, आपने बहुत सारे शेर सुने होंगे मुनव्वर राणा के, उर्दू के शायर थे, माइक थोड़ी दूर चली जाती थी बोलते बोलते इनसे, ठीक है, तो ख्याल नहीं रहता था जब बोलते रहते, लेकिन बहुत ही फेमस शायर है। तो चौदह जनवरी को इनकी भी डेथ हो गई है, ठीक है। अब कुछ अन्य स्थान हैं जिनके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, जैसे रंगापानी स्टेशन। अब प्लेसेस के बारे में पढ़ेंगे तो पहला प्लेस है प्रकाशम। प्रकाशम जो है इसमें लिखा नहीं है दोस्तों, अभी मैं नोट्स में ऐड कर दूंगा। तो प्रकाशम आंध्र प्रदेश का क्षेत्र है, जहां पर बड़ौदा विश्वविद्यालय के जो पुरातत्वविद हैं यानी कि आर्कियोलॉजिस्ट हैं, उनके द्वारा आंध्र प्रदेश के प्रकाशम जिले में दुनिया के सबसे पुराने शुतुरमुर्ग के घोंसले की खोज की गई है। लगभग इकतालीस हज़ार वर्ष पुराना माना जा रहा है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं लगा मुझे, इसलिए मैंने उसको शामिल नहीं किया। आप चाहो तो यहाँ पर प्रकाशम आंध्र प्रदेश, ठीक है ना, शुतुरमुर्ग का घोंसला इकतालीस हजार साल पुराना, ठीक, ऐड कर सकते हो। अगला जो इंपॉर्टेंट है वो है कि रंगापानी स्टेशन। रंगापानी स्टेशन जो है न्यू जलपाईगुड़ी एनजेपी स्टेशन से 30 किलोमीटर दूरी पर पड़ता है रंगापानी रेलवे स्टेशन, और यहाँ पर 17 जून को एक भीषण रेल हादसा हुआ। तो कौन कौन सी ट्रेन थी ये सारी चीज़ें देख लेते हैं। हादसे में रेड सिग्नल पर खड़ी अगरतला सियालदाह कंचनजंगा एक्सप्रेस थी, उसमें कंटेनर मालगाड़ी ने पीछे से टक्कर मार दी, जिससे कंचनजंगा ट्रेन जो थी उसके तीन डिब्बे बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए। तो थोड़े सा इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगा, इसलिए मैंने इसको शामिल कर लिया, ठीक है। तो दोनों चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है। सत्रह जून को ये हादसा हुआ। फिर है आपका जो अगला है वो है पड़ता बेत, ठीक है ना, पडता बेट। पडता बेट कहाँ पर है? तो गुजरात में स्थित है। बावन सौ साल पुरानी हड़प्पा कालीन बस्ती जो है मिली है यहाँ से, ठीक है। बावन सौ साल पुरानी हड़प्पा कालीन बस्ती यहाँ से मिली है। और जुनखटिया नामक स्थान से 500 कब्रों वाला सामूहिक कब्रिस्तान मिला है। अगर दोनों चीज आप पढ़ोगे, मतलब पूरा अगर टेक्स्ट पढ़ते हो तो यही इसका सार है जो मैंने आपको दे दिया है। टेक्स्ट पढ़ के मैं आपको बता दे रहा हूँ। केरल विश्वविद्यालय के कुछ आर्कियोलॉजिस्ट थे, वो लोग गुजरात में जाते हैं पड़ता बेट में, जहां पर बावन सौ साल पुरानी हड़प्पा बस्ती की खोज करते हैं और प्रारंभिक हड़प्पा स्थल कच्छ जिले के जूना खटिया कब्रिस्तान के निकट अवस्थित था। पौधों की पहचान और कृषि पद्धतियों को समझने के लिए पुरातात्विक नमूने एकत्रित किए गए और उत्खनन के प्रारंभिक उत्खनन से जो है प्रारंभिक हड़प्पा से लेकर के बाद के हड़प्पा तक, यानी कि शुरू के हड़प्पा कालीन से लेकर के लेटर हड़प्पा तक के कंकाल मिले, मिट्टी के बर्तन मिले, जानवर की हड्डियां मिली, कीमती पत्थर मिले, कुछ टेराकोटा मिला, स्पिंडल, भंवर, तांबा और विभिन्न उपकरण मिलते हैं। इस इससे पहले जुनखटिया में 2018-19 में 500 कब्रों का सामूहिक कब्रिस्तान जो है वो मिल मिल चुका है, ठीक। तो बावन सौ साल पुरानी अभी हड़प्पाकालीन बस्ती यहाँ पर मिली है और जुनखटिया में आज से छः साल पहले अठारह उन्नीस में 500 कब्रों वाला सामूहिक का जो है कब्रिस्तान भी मिल चुका है, ठीक है। अगला जो मुझे न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट लगी वो है लक्ष्मण तीर्थ नदी, जो कि कर्नाटक कोडागू जिले में पड़ती है, ठीक है। और 180 किलोमीटर की लंबी है ये लक्ष्मण तीर्थ नदी, भीषण गर्मी के कारण बिल्कुल सूख गई, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। और ये जो है कुट्टा के जंगलों से निकलने वाली कावेरी नदी में गिरती है, यानी कि कावेरी में मिल जाती है। तो लक्ष्मण तीर्थ नदी याद रखिएगा जो कि सूख गई। इसका वर्णन आप कभी भी इन्वायरमेंट का पोर्शन अगर आप मेंस में दे रहे हो तो इन्वायरमेंट में यूज़ कर सकते हो या एस्से में भी यूज़ कर सकते हो कि जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो लक्ष्मण तीर्थ नदी उस पर एक बुरा प्रभाव पड़ा है, हालांकि प्रदूषण में भी दिया जा सकता है, ठीक है। फिर बात आती है अगले न्यूज़ की, वो है न्यू कैलेडोनिया से रिलेटेड। यहाँ पर क्या हुआ, फ्रांसीसी विदेशी द्वीप है न्यू कैलेडोनिया। जब आप फ्रांस का मतलब इटली का देखोगे फोटो तो इटली नहीं सॉरी ऑस्ट्रेलिया जो है वहाँ के आसपास न्यू कैलेडोनिया की सीमाएं लगती हैं। Australia, Fiji, New Zealand, Papua New Guinea, Vanuatu से लगती है, ठीक है। तो विदेशी द्वीप है, साउथ वेस्ट पैसिफिक ओशन में स्थित है। साउथ वेस्ट का मतलब हुआ कि साउथ वेस्ट पैसिफिक ओशन में स्थित है ये, और घातक अशांति को दबाने के लिए वहाँ पर विरोध हो रहा है, ठीक है। और 12 दिन का आपातकाल उसे दबाने हेतु रखा गया है, ठीक है। तो एक बार न्यूज़ भी मैं पढ़ दे रहा हूँ कि फ्रांस ने न्यू कैलेडोनिया में 12 दिवसीय आपातकाल की घोषणा की है। यह एक फ्रांसीसी विदेशी द्वीपीय क्षेत्र है। यह दक्षिण पश्चिम प्रशांत महासागर में अवस्थित है। द्वीपीय समूह में घातक अशांति को दबाने के लिए आपातकाल को लगाया गया था, जहां स्वदेशी लोग लंबे समय से स्वतंत्रता की मांग कर रहे थे। तो किससे किससे इसकी सीमाएं लगती हैं इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। इसके साथ ही एक न्यूज़ और है इंडोनेशिया की, जहां पर ईबू ज्वालामुखी फट गया है, ठीक है।
ईबू ज्वालामुखी जो फट गया है, इंडोनेशिया का ज्वालामुखी है और पाँच किलोमीटर ऊपर तक उसकी राख निकली है। इससे ज़्यादा कोई चीज़ जानने वाली नहीं है, बस यहाँ पर जो अन्य ज्वालामुखी है उनका नाम याद रखिएगा। तो ईबू ज्वालामुखी अभी फटा हाल ही में तेरह मई को, इसके पहले माउंट मेरापी और रुआंग माउंट जो है वो भी दोनों यहीं के हैं। इंडोनेशिया का अगर क्षेत्र देखना चाहोगे तो वो रिंग ऑफ फायर, मतलब आ, कह सकते हो वो बेल्ट जो कि सबसे कमज़ोर एस्थेनोस्फीयर की है, जहां पर भूकंप और ज्वालामुखी आने की प्रायिकता जो है, प्रोबेबिलिटी जो है बहुत ज़्यादा रहती है, वो उसी में से आता है आपका ये इंडोनेशिया का क्षेत्र, ठीक है। तो रुआंग माउंट ज्वालामुखी का नाम याद रखना है, माउंट मेरापी का नाम याद रखना है और इबू ज्वालामुखी का नाम याद रखना है। एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से करंट को लेकर के स्टैटिक के प्रश्न बनाए जा सकते हैं, तो ये भी न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कंपेरेटिवली। फिर आता है साइमन मैक का नाम, A I, A I universal, artificial universal के यूनिवर्सिटी के कुलपति बने हैं। Artificial intelligence universal, artificial intelligence university के कुलपति ये इनको बनाया गया है, ठीक है, जिनका नाम है ए आई सॉरी साइमन मैक। तो artificial intelligence universal AI university, इसका पूरा नाम यू ए आई यू कहते हैं, ठीक है ना, ठीक है। तो इसके जो है कुलपति बने हैं ये और साइमन मैक, ठीक है। इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं जानना है। पहले विदेशी नागरिक संस्थापक कुलपति के रूप में बनाए गए हैं। फिर अगला एक द्वीप का नाम आता है जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा। द्वीप का नाम क्या है? तो द्वीप का नाम है बैडॉट द्वीप। तो एक अध्ययन यानी कि एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई है, उसके अनुसार जो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया है वहाँ पर बैडॉट द्वीप में जितनी समुद्री पक्षियों की संख्या है उसमें से लगभग 80 से 90 परसेंट जो है समाप्त हो गई है। तो याद रखिएगा इल्सा तूफान आया था तो बेल जो बैडॉट द्वीप है जो कि आपके वेस्ट ऑस्ट्रेलिया के पास पड़ता है, वहाँ पर समुद्री पक्षियों की संख्या में 80 से 90 परसेंट की गिरावट आई है। अगला है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का अध्यक्ष कौन बना है? कपिल सिब्बल। मेघालय की पहली महिला डीजीपी कौन बनी है? इदशिशा बनी है। पीयूष आनंद एनडीआरएफ के महानिदेशक बने हैं। नेशनल डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट ऐसा ही शायद होता है, रिलीफ मैनेजमेंट, तो रिस्क मैनेजमेंट ही है, ठीक है। तो एनडीआरएफ की महानिदेशक कौन बना है? पीयूष आनंद। वहीं किशोर मकवाना जो है एनसीएससी के अध्यक्ष बनाए गए हैं, ठीक है, national commission for scheduled caste, ठीक है। अगला है नवनीत सहगल जो कि प्रसार भारती बोर्ड के अध्यक्ष बने हैं, वहीं, ठीक है। इसके बाद आकाशवाणी समाचार की महानिदेशक बन गई हैं मौसमी चक्रवर्ती, तो नाम बस याद रखिएगा। जेठा अहिर बने हैं नफेड के और उपेंद्र द्विवेदी बने हैं थल सेना अध्यक्ष। तो द्विवेदी जी का नाम भी याद रखिएगा, थल सेना अध्यक्ष कौन बना है इस समय? उपेंद्र द्विवेदी बने हैं। जेठा अहिर बने हैं नेफेड के, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ नेफेड। और आपका आकाशवाणी समाचार की महानिदेशक बनी है मौसमी चक्रवर्ती। इतनी चीज़ें जो चीज़ें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो मैंने लगभग आपको कवर कर दी हैं, ठीक है। इसके बाद जो पॉइंट हम लोग देखेंगे उसमें आपका दिलीप संधानी बने हैं इफ्को के अध्यक्ष, ठीक है ना। और संजय कुमार मिश्रा बने हैं जीएससी, जीएसटी अपीलेट ट्रिब्यूनल के, यानी कि जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण के। लोकपाल बने हैं प्रदीप कुमार त्रिपाठी, ये इंपॉर्टेंट है तो लोकपाल का नाम याद रखिएगा, प्रदीप कुमार त्रिपाठी जो है वो भारत के लोकपाल बन गए हैं, ठीक है। अगला इसमें हम लोग जो कवर कर रहे हैं वो है मनोज पांडा, जो कि अर्थशास्त्री हैं और एफसी के, यानी कि आपका जो कहा जा सकता है कि क्या बोलेंगे एफसी, फाइनेंस कमीशन एफसी, सोलहवां वित्त आयोग जो है, ठीक है ना, फाइनेंस कमीशन, उसका अध्यक्ष बनाया गया है, ठीक है। लोकपाल सचिव कौन है? तो प्रदीप कुमार त्रिपाठी है, याद रखिएगा, ये भी पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। लोकपाल सचिव कौन है? तो वो है प्रदीप कुमार त्रिपाठी। अगला है सदानंद वसंत दाते, जो कि आईएनए के अध्यक्ष बने हैं। संजय नायर एसोचैम के अध्यक्ष बने हैं। बस ऐसे डायरेक्टली याद कर लो, एसोचैम के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो संजय नायर बने हैं। देखिए, कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा फुल फॉर्म में नहीं याद करनी चाहिए, क्योंकि जब आप फुल फॉर्म में हर चीज़ याद करोगे तो उतनी तरीके से याद नहीं हो पाएगी, ठीक है। अब मैं अगर एसोचैम का फुल फॉर्म आपको बता के याद कराऊं तो शायद नहीं याद होगा, इसीलिए संजय नायर बने हैं आपका, डायरेक्टली याद करो एसोचैम के चेयरमैन या अध्यक्ष। नलेन प्रभात बने हैं एनएसजी प्रमुख नलेन प्रभात, ठीक है। पीयूष आनंद बने हैं एनडीआरएफ के महानिदेशक। ज्योति बिज बने हैं फिक्की के महानिदेशक। नवनीत सहगल प्रसार भारती बोर्ड के अध्यक्ष बने हैं। नरसिंह यादव डब्ल्यूएफआई यानी कि भारतीय कुश्ती संघ के महा महासंघ के अध्यक्ष बन गए। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नरसिंह यादव या यादव जी का नाम जो है जरूर याद रखिएगा, डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष बने हैं। इसके पहले कौन था आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है ना। अपने यूपी के ही व्यक्ति थे, कमेंट बॉक्स में आप लोग बताओ कि इसके पहले अध्यक्ष कौन था। रश्मि शुक्ला जो है महाराष्ट्र की पहली पुलिस निदेशक बनी है। अनिल कुमार लोहाटी ट्राई के बन गए हैं, अभी तक ये रेलवे के थे, तो ये भी पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो अभी ये ट्राई के जो है चेयरमैन बन गए हैं। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण जो है telecom regulatory authority of India के बन गए हैं। अरविंद पनगड़िया सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। सेंथिल पांडियन, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है सेंथिल पांडियन का भी, जो कि डब्ल्यूटीओ में भारत का नया राजदूत नियुक्त हुए, ठीक है। तो सेंथिल पांडियन का नाम भी आप लोग याद रखेंगे। चलिए, सेंथिल पांडियन जो है प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी थे और डब्ल्यूटीओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन के नए राजदूत इन्हें बनाया गया है। ब्रजेंद्र नवनीत का स्थान लिए हैं, ये इतनी चीज़ें नहीं इंपॉर्टेंट है। फिर विकासशील एडीबी का नया सीईओ बनाया गया है, नाम क्या है उनका? विकासशील। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि विकासशील कौन है, विकासशील उनका नाम है, ठीक है। <laughs> कभी-कभी ऐसे भी नाम रख दिए जाते हैं, विकासशील के जगह पर विकसित भी रख सकते थे, लेकिन ठीक है, चलिए विकासशील रखा गया इनका नाम। तो ये एडीबी के नए सीईओ बन गए हैं। 1994 बैच के वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी हैं।
और 2024 में एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी के नए कार्यकारी सीईओ यानी कि नए कार्यकारी अधिकारी या निदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं। इनका कार्यकाल जो है तीन वर्षों का है टोटल, ठीक है। इसके बाद हम लोग जो पॉइंट पढ़ने वाले हैं वो चीज़ें हैंड रिटन मोड से ही मैं आपको धीरे धीरे पढ़ाता रहूँगा, जिसमें कुछ कुछ चीज़ें हम लोग की रहेंगी, जैसे ऑपरेशन है बहुत सारे, कुछ इंपॉर्टेंट नाम भी है, लेकिन बेसिकली ऑपरेशन वाली चीज़ें करेंगे। और ऑपरेशन के बाद हम लोग देखेंगे कि किस किस तरह के युद्धाभ्यास हुए हैं, उन्हीं को ऑपरेशन भी मैं कह रहा हूँ, ठीक है। फिर जितनी योजना और परियोजनाएं हुई हैं जिसमें बहुत ज़्यादा जो चीज़ इंपॉर्टेंट है और पूछे जाने के चांसेस हैं उनको उनका कवरेज ज़्यादा रहेगा। फिर कुछ आयोग बने हैं, ठीक है, तो उनको भी हम लोग यहाँ पर देखेंगे। उसके अलावा जो मेले सम्मेलन प्रदर्शनी हुआ है, नेक्स्ट जो टॉपिक है वो देखेंगे। विज्ञान प्रौद्योगिकी का जो सेक्शन है वो देखेंगे, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का सेक्शन भी देखेंगे। और इसके बाद जो बुक्स आती हैं उनके बारे में, ठीक है, उसके पहले रक्षा प्रतिरक्षा के बारे में और नवीनतम पुरस्कार जो मिलते हैं उनकी अर्धवार्षिकी भी देखेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट इसी में स्टार्ट करते हैं हम लोग आगे। तो इसी में हम पार्ट दो देखने जा रहे हैं जो कि ऑपरेशन और अभियान के बारे में है। तो सबसे पहला ऑपरेशन जो इस बुक में दिया हुआ है वो है अभ्यास तरंग शक्ति। अभ्यास तरंग शक्ति, ठीक है, ठीक है। आ, समझने का ज़्यादा प्रयास करेंगे, कम चीज़ें लिखूंगा और केवल नाम लिखूंगा और जो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगेंगी बस उसको लिख दूंगा, ठीक है। तो ये भारतीय वायुसेना का पहला बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास है। तो ये बात याद रखनी है कि वायुसेना का है, इंडियन एयरफोर्स का है और बहुराष्ट्रीय है, बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास है, पहला है, फर्स्ट है, ठीक है ना। फर्स्ट बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास है जो कि 10 देशों, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, मैं थोड़ा थोड़ा लिख रहा हूं बस, ठीक है, जर्मनी, ठीक है, उसके बाद जापान, स्पेन, यूएई, यूके और अमेरिका इसमें हिस्सा ले रहे थे, ठीक है, 10 देश इसमें हिस्सा ले रहे थे। इसका जो उद्देश्य है कि मित्र देशों को आमंत्रित करना है जिनके साथ भारतीय वायुसेना निश्चित रूप से बातचीत करती है और जिनके बीच एक निश्चित सीमा तक अंतर संचालन क्षमता है। तो अभ्यास तरंग शक्ति याद रखेंगे, 10 देश शामिल हैं। पहला बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास है इंडियन एयरफोर्स का, ठीक है। अगला है रेड फ्लैग 24। जो दूसरा अभ्यास इस बुक में दिया हुआ है वो है रेड फ्लैग 24 ये भी भारतीय नौसेना द्वारा ही किया हुआ है अमेरिका के अलास्का में 30 मई से लेकर के 24 जून तक। तो कहाँ किया हुआ है? अमेरिका के अलास्का में। देखिए इंग्लिश में इसलिए लिख रहा हूँ कि जल्दी लिखा जाएगा, ठीक है। रेड फ्लैग 2024 का जो है हिस्सा रहा है जो भारतीय सेना है, ठीक है। इसमें भारतीय वायुसेना की ओर से राफेल विमान ने हिस्सा लिया था, तो ये भी याद रखना है। राफेल विमान जो है, जो कि फ्रांस से खरीदारी हुई थी, उसने जो है हिस्सा लिया था। और इसमें हवाई युद्ध परिदृश्यों में आवश्यक जो कौशल यानी कि स्किल जो चाहिए और स्ट्रेटजी जो चाहिए, उस सब पर ध्यान केंद्रित किया गया है। इस अभ्यास में भी अमेरिका के अलावा भारत, मतलब अमेरिका और भारत के अलावा इजराइल, यूएई, कनाडा, ब्रिटेन आदि देशों ने हिस्सा लिया था, ठीक है। अगला आता है one week one theme, one week one theme. ये क्या है? वन वीक वन थीम अभियान जो है वो जितेंद्र सिंह ने मोदी 3.0 यानी कि तीसरी बार जो मोदी का मंत्रिमंडल आया उस सरकार के गठन के बाद विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय जो है, ठीक है, उसकी विभिन्न धाराओं में भारत की हाल के दिन में हुई जो भी सफलता की कहानियां हैं उनको प्रदर्शित करते हुए, मतलब हाल के दिन में, हाल के दिनों में सफलता की कहानियां, कहानी का प्रदर्शन जो है वन वीक वन थीम के नाम से मोदी 3.0 गवर्नमेंट में किया जा रहा है। किसके द्वारा किया जा रहा है? तो मैंने इसका भी आ, मतलब जो मंत्री हैं जितेंद्र सिंह, केंद्रीय राज्य मंत्री हैं, उनके बारे में बताया। और साइंस और टेक्नोलॉजी की ये एक तरह से department of science and technology जो है उसकी एक तरह से पहल है, ठीक है। इसका उद्देश्य ये है कि ओवरलैप को कम करेंगे, संसाधनों को अनुकूलन करने के लिए समान परियोजनाओं पर काम कर रहे सभी सीएसआईआर प्रयोगशालाओं के प्रयासों को एकीकृत करना है। यानी कि ऐसा समझ लो कि कई सारे काम हो रहे हैं एक ही सेक्टर के लिए, ठीक है, तो सबको इंटीग्रेट कर देंगे, यानी कि आपस में जोड़ देंगे, एक तरह से ओवरलैप कर देंगे सारे जितने भी काम है, क्योंकि अलग अलग संसाधन सब में लग रहे हैं इसीलिए, ठीक है। और इस अभियान का एक उद्देश्य ये भी है कि सभी तरह के नवाचार जो है, जो भी इनोवेशन है, उनको समावेशी यानी कि इंक्लूसिव बनाना है, ठीक है। फिर अगला जेपी नड्डा के द्वारा जो है स्टार्ट किया गया है एक प्रोग्राम जिसका नाम है डायरिया रोको प्रोग्राम। डायरिया रोको प्रोग्राम। आपको पता है कि दूषित जल, दूषित जल और भोजन से डायरिया नामक बीमारी होती है, ठीक है, जिसका वेक्टर बेसिकली मक्खियां होती हैं। तो कोई भी दूषित जल या भोजन अगर किसी बच्चे के अंदर जाता है तो उल्टी और दस्त की उसको शिकायत होती है, तो वही डायरिया है। तो जेपी नड्डा ने ये अभियान स्टार्ट किया जो कि 1 जुलाई से लेकर के और 31 जुलाई 2024 तक चलेगा, ठीक है, 31 अगस्त 2000 अगस्त 2024 तक चलेगा, ठीक है। किसने स्टार्ट किया? तो जेपी नड्डा ने स्टार्ट किया था, ठीक है। इस अभियान में बच्चों को क्या दिया जाता है? ओआरएस दिया जाता है। आप लोग जानते भी होंगे नमक चीनी का जो घोल होता है ओआरएस, और उसमें जिंक की गोलियां भी विस्तृत की जा रही हैं। इसके अलावा एक अभ्यास हुआ है जिसका नाम है रिमपैक अभ्यास, पचवां रिमपैक, ठीक है ना। तो ये अभ्यास का फुल फॉर्म है रिम ऑफ द पैसिफिक, मतलब प्रशांत महासागर में होने वाला ये अभ्यास है रिमपैक, जो कि चीन के द्वारा जो भी खतरा उत्पन्न हो रहा है, जो भी आसपास के देश हैं, चाहे फिर वो फिलीपींस हो या इंडोनेशिया हो या उसके आसपास की जितनी कंट्रीज हो, ठीक है, तो इन देशों के लिए जो खतरा उत्पन्न हो रहा है उसमें दुनिया के 24 देशों के नौसेना अभ्यास को रिमपैक किया गया है, तो रिमपैक कहा गया है। तो 24 देशों की देशों का नेवल एक्सरसाइज जो है यहाँ पर हो रहा है, रिमपैक नाम से है, और ये अगस्त के महीने तक होगा, जून से स्टार्ट होगा। इसकी एक थीम है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो थीम क्या है? साझेदार, साझेदार, एकीकृत और तैयार है, ठीक है। तो साझेदार, एकीकृत और तैयार है करके जो है, और ये अभ्यास दुनिया का सबसे बड़ा समुद्री अभ्यास है। 24 देश, वर्ल्ड्स बिगेस्ट नेवल एक्सरसाइज, ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा अभ्यास है। अगला है एक सैन्य अभ्यास जिसका नाम है सैन्य अभ्यास शक्ति। शक्ति जो है भारत और फ्रांस की सेनाओं के मध्य हुआ है। तो बस इतनी ही चीजें जाननी है कि शक्ति अभ्यास जो है, ठीक है, शक्ति अभ्यास जो है वो इंडिया और फ्रांस के सेनाओं के बीच में हो रहा है। कहाँ हो रहा था? तो उमरोई मेघालय में हो रहा था। उमरोई मेघालय, आपको नाम याद रखना है, उमरोई मेघालय में हुआ है, जिसमें कि भारतीय सेना की राजपूत रेजिमेंट ने भाग लिया है, ठीक है। इतनी ही चीज़ें इसमें जाननी है। उसके बाद एक युद्धाभ्यास हुआ है जिसका नाम है I am T ट्रिलेट, ठीक है। I am T ट्रिलेट जो है वो तीन सेनाओं के मध्य, भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया के मध्य हुआ है, तो ये भी याद रखना है, I am T ट्रिलेट, ठीक है। तो इसमें कौन कौन है? <clears throat> देखिए यहीं से जान जाइए, इंडिया है, मोजाम्बिक है, ठीक है, और तीसरा है तंजानिया, ठीक। तो ये जो है तीनों के मध्य, तीनों की नौ सेनाओं का त्रिपक्षीय अभ्यास था जिसका नाम था I am T ट्रिलेट, ठीक है। ये कहाँ हुआ है? तो इसको मापुतो व जंजीबार तंजानिया में, यानी कि मापुतो जो है वो मोजाम्बिक की राजधानी है, मापुतो और जंजीबार तंजानिया में आयोजित किया गया है, ठीक है। इसमें भारत के दो युद्धपोत जिनका नाम है I N S तीर और I N S Sujata ने हिस्सा लिया है। तो दो प्लेस पर हुआ है। प्लेसेस क्या क्या है? एक तो जंजीबार में हुआ है, जंजीबार और पेम्बा जो द्वीप है वो लौंग के लिए भी बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, तो एक जंजीबार में हुआ है जो कि तंजानिया में है, ठीक है ना। और दूसरा आपका हुआ है मापुतो में, जो कि मोजाम्बिक की कैपिटल है, ठीक है। तो ये चीज़ जाननी है। इसके साथ कौन कौन गया है, तो आईएनएस तीर गया है और सुजाता, ठीक है। ये दोनों जो वॉरशिप है इंडिया के वो इसमें भाग लिए हैं। अगला है गगन स्ट्राइक टू, जो कि भारतीय सेना की पश्चिमी कमान के भाग जिसका नाम है खड्ड कोर, उसने पंजाब में भारतीय वायुसेना के साथ तीन दिवसीय संयुक्त सैन्य अभ्यास गगन स्ट्राइक टू को आयोजित किया है। तो इसको मैं छोड़ रहा हूं गगन स्ट्राइक टू को, ठीक है। अगला दस्तलिक अभ्यास जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दस्तलिक अभ्यास ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2024 ये किसके किसके मध्य हुआ है, सबसे पहले चीज़ जानी है इंडिया और उज्बेकिस्तान के मध्य हुआ है, ठीक है। और ये एक तरह का संयुक्त सैन्य अभ्यास है, ठीक है। कैसा अभ्यास है, तो सैन्य अभ्यास है। दस्तलिक दो हज़ार चौबीस का जो आयोजन हुआ है और 15 अप्रैल से लेकर के 28 अप्रैल तक हुआ है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कहाँ हुआ है ये इंपॉर्टेंट है। तो ये हुआ है आपके उज्बेकिस्तान के एक स्थान है टरमेज जिला है, ठीक है ना, टरमेज जिला में ये ऑर्गेनाइज हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखनी है कि जो दस्तलिक अभ्यास 2024 का है वो इंडिया और उज्बेकिस्तान के मध्य हुआ है, उसके साथ साथ उज्बेकिस्तान के टरमेज जिले में हुआ है, जिसमें भारतीय सेना के जाट रेजिमेंट और भारतीय वायुसेना के कर्मियों ने भी हिस्सा लिया था। ये चौथा संस्करण था दस्तलिक अभ्यास का, तो ये फिफ्थ संस्करण जो था था। इसके अलावा एक आता है भारत और सेशल सेशल्स का, काफ़ी इंपॉर्टेंट अभ्यास है क्योंकि सेशल्स एक द्वीपीय देश है जो मेडागास्कर के बगल में स्थित है। ये नौवां न्यूज़ है हम लोग का, जिसका नाम है लेमितिये, ठीक है, लेमितिये <clears throat> L A M I T I Y, ठीक है। तो लेमितिये किसके किसके मध्य हुआ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये जानना। तो इंडिया और सेशल्स के मध्य हुआ, ठीक है ना, सी एच ई होता है शायद, तो सेशल्स के मध्य हुआ। भारत और सेशल्स के रक्षा बलों के मध्य होता है लेमितिये। और द्विवार्षिक अभ्यास है, ये भी चीज़ याद रखिए कि दो साल में एक बार जो है ये होता है, द्विवार्षिक अभ्यास है, ठीक है, बाइलेटरल होता है। और बाइलेटरल तो होता ही है, बायनियल भी होता है, मतलब दो वर्ष में एक बार होता है। और इसमें भारतीय सेना की जो गोरखा राइफल्स है उसने भाग लिया था। लेमितिये का जो नाम है वो मित्रता होता है, ठीक है, सेशल्स के लैंग्वेज में, ठीक है। तो ये भी चीज़ याद रखनी है। अगला एक अभ्यास है, इसका नाम है टाइगर ट्रायम्फ, दसवां टाइगर ट्रायम्फ, ठीक है। तो टाइगर ट्रायम्फ जो है वो आपके मार्च में हुआ था। इसमें तीन सैन्य अभ्यास पूर्वी समुद्री तट पर आयोजित किए गए भारत और अमेरिका के मध्य। तो एक और तो इसमें भारत था और दूसरा था अमेरिका, ठीक है। तो इन दोनों का मिला जुला जो है ये अभ्यास था। इसमें मानवीय सहायता, आपदा राहत, सैन्य अभ्यास में भारत के नौसेना के हेलीकॉप्टर और लैंडिंग क्राफ्ट के साथ भारतीय थल सेना के जवानों ने भी हिस्सा लिया। मतलब तीनों सेनाएं, जिसको त्रिसेवा सैन्य अभ्यास बोल रहा था मैं, तो तीनों सेनाएं इसमें शामिल थी। ये क्या करेगा <clears throat> कि मानवीय सहायता, और आपदा की स्थिति में नेतृत्व का आपस में जो भी कोऑर्डिनेशन है उसकी प्रैक्टिस जो है इन लोगों ने की है टाइगर ट्रायम्फ में। अगला बहुत इंपॉर्टेंट एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है जिमेक्स, ठीक है। तो जे से हो गया जापान, आई से हो गया इंडिया और एम से हो गया मिलिट्री, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना है कि Bharat Japan maritime, sorry I से हो गया, एम से हो गया मैरीटाइम, तो भारत और जापान के मध्य हुआ ये, भारत प्लस जापान के मध्य ये <clears throat> जो जिमेक्स है वो संपन्न हुआ, ठीक है। और मैरीटाइम का मतलब हो गया समुद्री अभ्यास है, ठीक है। कैसा अभ्यास है ये भी याद रखेंगे, समुद्री अभ्यास है। कब हुआ ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन संस्करण कभी कभार पूछ लेता है। तो चौथा संस्करण था, आठवां संस्करण था और जापान के योकोसुका में हुआ है। कहाँ हुआ? तो जापान के योकोसुका में जो है संपन्न हुआ है, ठीक है। तो ग्यारहवीं न्यूज़ ये थी हम लोग की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस अभ्यास का आयोजन जापानी समुद्री आत्मरक्षा बल के द्वारा किया गया और वहीं जो है भारत से कई स्टील्थ फ्रिगेट आईएनएस शिवालिक जो है उसमें हिस्सा लिया था, ठीक है। उसके अलावा प्रतिनिधित्व गाइडेड मिसाइल विध्वंसक जो जे एस युगीर है वो भी उसमें गया था। इसमें क्या होता है कि बंदरगाह और समुद्री दोनों चरण शामिल होते हैं, मतलब दो तरह का एक्सरसाइज है, एक पहले बंदरगाह चरण होता है फिर समुद्री चरण होता है। इतनी चीज़ें नहीं जाननी है डेप्थ में, जितनी चीज़ें जाननी थी एग्जामिनेशन में पूछी जाएंगी उतनी मैंने आपको बता दी है। बाकी एक काम आप कर सकते हो कि जितनी भी एक्सरसाइज मैं बता रहा हूँ एटलीस्ट उसका नाम नोट करिए और एक बार बस यूट्यूब पे या दूरदर्शन के चैनल्स पर कहीं भी, ठीक है, आप गूगल कर लो, उसकी फ़ोटोज़ गूगल कर लो, या अगर कहीं अभ्यास चलते हुए वीडियोस मिल जाए तो उसको देख लो, उससे चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाती हैं। और बता रहा हूँ उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, ऐसा नहीं है कि बुक में सात आठ लाइन और दी हुई है तो उसको पढ़ने लगिए। जो भी शुरू कर रहे होंगे प्रिपरेशन वो ये सोच रहे होंगे कि बहुत सारी चीज़ें मैंने छोड़ दी हैं और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं बता रहा हूँ विद्वान बनना अच्छी बात है, ठीक है, नो डाउट एक्सीलेंस के पीछे भागना चाहिए, लेकिन एक्सीलेंस के पीछे अगर आप इस कदर भागने लगोगे, ठीक, तो फिर उससे बेटर है ना कि फिर आप आर्मी की जॉब चूज़ कर लो या कोई और पेपर दे दो इस तरीके का। मतलब उतना ज़्यादा एक्सीलेंस के पीछे मत भागो यार, जितनी चीज़ें बताई जा रही हैं उतनी ही चीज़ें एग्जामिनेशन में आपको मिल जाएंगी, उसके बाहर की चीज़ें नहीं मिलेंगी, मतलब आशा है नहीं मिलेंगी, बिल्कुल ही अलग तरह से पेपर पेपर बनाते तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। फिर अगला अभ्यास है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सागर कवच, ठीक है। सागर कवच 2024 का जो है वो उसमें भारतीय नौसेना द्वारा लक्षद्वीप के सभी समुद्री सुरक्षा एजेंसियों को शामिल करते हुए तटीय सुरक्षा अभ्यास किया गया। तो सबसे पहले चीज़ ये है कि ये तटीय सुरक्षा अभ्यास है, तटीय सुरक्षा अभ्यास है, ठीक है। किसके पास हुआ? लक्षद्वीप के पास हुआ, ठीक है। और लक्षद्वीप के जितने भी द्वीप हैं सबको शामिल किया गया, ठीक है ना, इंक्लूडिंग All islands of Lakshadweep, ठीक है। तो जितने भी द्वीप हैं वो सबको शामिल किया गया सागर कवच में, ठीक है। और भारत में मतलब भारत के कौन-कौन से इसमें बल, तो भारत के जो थे वो नौसेना थी, तटरक्षक बल है, ठीक है, समुद्री सीमा शुल्क और अन्य सुरक्षा एजेंसियां हैं, ये सब कुछ जो है इसमें भाग ले रही हैं। किस तरह का है, तो समुद्री क्षेत्र में निगरानी बढ़ाने के लिए लोग कर रहे हैं। और चूंकि एक्सरसाइज अगर नहीं करेंगे, जिस प्रकार किसी व्यक्ति कोई होता है ना, कोई जैसे मान लीजिए कि आ, कोई व्यक्ति डॉक्टर है, ठीक, और जब कोविड आया तो आपको क्या लगता है कि कोविड डायरेक्टली डॉक्टर डील करने लगे? नहीं, प्रॉपर मीटिंग होती है जिसमें कोविड के बारे में बताया गया होगा उन लोगों को, उनकी ट्रेनिंग हुई होगी, ठीक है, और कौन सी दवा किस तरह से कारगर है ये सारी चीज़ें बताई होंगी, शासन का निर्देश आया होगा कि ये दवाएं देनी है, ये नहीं देनी है, ठीक है। तो इसी तरीके से जो भी हमारी सुरक्षा एजेंसियां हैं, जो भी हमारे आपके तीनों बल हैं, चाहे वो जल हो, थल हो या वायुसेना कमान हो, ठीक है, तो इनकी भी प्रॉपर एक ट्रेनिंग होती रहती है कि किसी भी आ, आ, क्या बोलेंगे उसको, आपदापूर्ण स्थिति से कैसे निपटा जा सके, ठीक है। तो उसलिए इस तरह का हुआ है। एक और जो है <clears throat> ऑपरेशन हुआ है जिसका नाम है ऑपरेशन संकल्प। ऑपरेशन संकल्प, ठीक है। ऑपरेशन संकल्प के तहत जो है भारतीय नौसेना ने मार्च में माल्टा के ध्वज वाले जहाज जिसका नाम है एमवी रुएन को 17 संचालक दलों के साथ समुद्री लुटेरों के कब्जे से मुक्त कराया। तो बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है ऑपरेशन संकल्प, ठीक है। आपसे पूछेगा इस तरह से प्रश्न, यूपीपीसीएस में हो सकता है देखने को भी मिल जाइए। अगर ये देखने को मिलता है तो ज़रूर कोई कमेंट करके मुझे बताएगा कि सर ये आईएनएस संकल्प जो है फंस गया है एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो कौन सा था? पहला तो माल्टा का ध्वज था, माल्टा का ध्वज, माल्टा एक देश है, ठीक है। माल्टा का ध्वज वाला जहाज था जिसका नाम क्या था दोस्तों? जिसका नाम था एमवी रुएन, ठीक है, एमवी रुएन। कितने लोग थे? तो 17 चालक दल थे। और समुद्री लुटेरों से, समुद्री लुटेरों से जिनको पायरेट्स कहते हैं, ठीक है, समुद्री लुटेरों से जो है मुक्त कराया। इसके साथ ही 35 सोमालियाई, 35 सोमालिया के जो लुटेरे थे उनको भी पकड़ने में सफलता प्राप्त करी, ठीक है। तो इस ऑपरेशन को सफल बनाने में अरब सागर में तैनात आईएनएस कोलकाता ने महत्वपूर्ण, आईएनएस कोलकाता, आप देखिए ये भी नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, मैं बता रहा हूँ कैसे। अब इस पर प्रश्न कैसे पूछेगा, मेरा दिमाग तुरंत से क्लिक कर गया, मैं आपको बताता हूँ। देखिए कहाँ पर था ये, अरब सागर में। तो अगर आप थोड़ा सा इंडिया का स्ट्रक्चर देखो, ठीक है, तो तो इस तरह से, ठीक, ठीक है, ठीक, थोड़ा बहुत इस तरह का स्ट्रक्चर बनेगा, उतना सही नहीं बन पाया। तो आपको पता है कि बे ऑफ बंगाल ये है और कोलकाता यहाँ कहीं आपका पड़ेगा, कोलकाता और यहाँ पड़ेगा, ठीक है। ये बे ऑफ बंगाल का इलाका है और कोलकाता कहीं यहाँ पड़ेगा और आपका अरब सागर जो है इस क्षेत्र में पड़ता है, ये सब अरब सागर है, ठीक है। तो अभी जो काम हुआ, जो सोमालिया के लुटेरों को पकड़ने का काम हुआ, तो आपको पता है सोमालिया किधर है, तो आपके अफ्रीका में पड़ता है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में सबसे कॉर्नर का एक स्थान है जहाँ पर सोमालिया देश पड़ता है। मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ पड़ता है। अगर अफ्रीका का मैं एक रफ मैप ड्रॉ करूँ, ठीक है, ठीक है, थोड़ा बहुत अफ्रीका का मैप इसी तरह होगा, ठीक है। तो अफ्रीका में ये एरिया जो है इसको बोलते हैं horn of Africa, horn of Africa, ठीक है। अब हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आती हैं चार कंट्रीज जिनको सीड से भी लोग याद करते हैं। क्या क्या होता है, तो पहला ही आता है सोमालिया, इरिथ्रिया, ठीक है, उसके बाद जिबूती और इसका नाम है इथियोपिया। तो चार कंट्रीज आती हैं इसमें आपके हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। और सबसे कॉर्नर की जो कंट्री, ऐसे समझ लो थोड़ी सी ऐसी कंट्री जो आती है, ये आपकी आपका जिबूती पड़ता है, ठीक है। और ये जो पूरा पोर्शन है ना, ये ऊंचा वाला समझ लो ये सोमालिया है, ठीक है। एक बार और मैप देख लीजिएगा, चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। लेकिन यही जो बिल्कुल ऐसे कॉर्नर में निकला हुआ है ना, यही आपका सोमालिया है। तो सोमालिया के जो लुटेरे हैं वो बहुत फेमस है, ठीक। तो ये लोग जो है निकले थे उस समय एमवी रुएन को पकड़े थे, जिसमें से सत्रह चालक दलों को भारत वालों ने पकड़ा, मतलब आज़ाद कराया, और पैंतीस सोमालियाई लुटेरों को भी पकड़ लिया। इसके लिए कौन सा ऑपरेशन चला था, तो ऑपरेशन संकल्प चला था। अब ये चीज़ें मैं डिलीट कर दे रहा हूँ, ठीक है। भारत का मैप तो नहीं अच्छा बना, लेकिन मुझे लगता है अफ्रीका का रादर अच्छा बन गया। चलो आ जाओ, ठीक। अगला, तो ऑपरेशन संकल्प के बारे में आप लोग को ठीक से पता चल गया होगा, आशा करता हूं, ठीक है। तो याद रखिएगा ऑपरेशन संकल्प। इसके बाद है ऑपरेशन इंद्रावती। हैती में जो हथियारबंद गिरोह था और सेना के बीच पिछले दिन कुछ संघर्ष हुआ और वहां फंसे हुए जितने भारतीय थे उनको निकालने के लिए भारत सरकार ने एक ऑपरेशन चलाया जिसका नाम है ऑपरेशन इंद्रावती। तो दोनों याद रखिएगा, ऑपरेशन इंद्रावती और ऑपरेशन संकल्प दोनों अलग अलग है। ऑपरेशन इंद्रावती, ठीक है ना, इंद्रावती, ठीक। तो इंद्रावती क्या है, हैती में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए चलाया गया अभियान है ये, ठीक है ना, हेतु चलाया गया अभियान था, इसका नाम था ऑपरेशन इंद्रावती। फिर आता है एक सी डिफेंडर्स, जो कि भारत और अमेरिका के तटरक्षक बल के द्वारा आयोजित एक अभ्यास था, जिसका नाम था सी डिफेंडर्स, ठीक है। ये कहाँ संपन्न हुआ ये चीज़ याद रखिएगा। तो सी डिफेंडर्स जो है इसका क्या नाम डालना है, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, ठीक है। सी डिफेंडर्स पहले किसके किसके मध्य हुआ, तो इंडिया और यूएसए के तट रक्षक बल के बीच में हुआ। कहाँ पर हुआ, तो अंडमान एंड निकोबार में संपन्न हुआ। अब वहां पर भी कहाँ हुआ, तो उसकी कैपिटल में, कैपिटल का नाम आप लोग को पता होना चाहिए, पोर्ट ब्लेयर में हुआ था, ठीक है। फिर आता है समुद्र लक्ष्मण। समुद्र लक्ष्मण जो है भारत और मलेशिया के मध्य हुआ, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि नाम थोड़ा सा डिफरेंट है, इसलिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। अभ्यास का नाम है समुद्र लक्ष्मण, ठीक है। अब लक्ष्मण ही लिख रहा हूँ, लक्ष्मण, ठीक है। समुद्र लक्ष्मण किसके किसके मध्य हुआ, तो भारत और मलेशिया के मध्य हुआ, ठीक है, भारत और मलेशिया के मध्य हुआ। और द्विपक्षीय सैनिक मतलब नौसैनिक अभ्यास है और इसका थर्ड जो है सेशन चल रहा था, यानी कि तीसरा संस्करण है, इसका तीसरा एडिशन है, ठीक है। और आईएनएस किल्टान शामिल था। अब इतनी सारी चीज़ें नहीं जाननी है, बस ये जान जाओ कि भारत और मलेशिया के मध्य हुआ और कहाँ पर हुआ, तो विशाखापत्तनम में हुआ। विशाखापत्तनम से आइडिया लगाना है कि नेवी वाला ऑपरेशन ये था। अभ्यास दोस्ती किसके किसके साथ होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। हिंद महासागर में भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच होता है अभ्यास दोस्ती। तो भारत, श्रीलंका और मालदीव के मध्य ये होता है, ठीक है। कहां पर हुआ था, तो इंडियन ओशियन या हिंद महासागर में हुआ था, ठीक है। ये सत्रहवां एक्सरसाइज मैंने आपको बताया। फिर आता है एक एक्सरसाइज और जो कि बुक में दिया हुआ है, उसका नाम है भारतीय नौसेना द्वारा फरवरी के महीने में विशाखापत्तनम में मिलन नाम का एक एक्सरसाइज किया गया, जिसका नाम है युद्धाभ्यास मिलन 2024। इसका बारहवां संस्करण हुआ। द्विवार्षिक अभ्यास है, यानी कि बायनियल अभ्यास है, जिसमें भारत, इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड सहित इक्यावन देशों की नौसेनाओं ने हिस्सा लिया। इसीलिए इस अभ्यास को मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज मिलन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Multilateral naval exercise naval exercise Milan 2024, ठीक है। ये चीज याद रखिएगा। कहां पर हो रहा है, तो विशाखापत्तनम में हो रहा है, विशाखा में लिख दे रहा हूं, ठीक है। चौथा संस्करण था तो बारहवां संस्करण था, ठीक है। और द्विवार्षिक, द्विवार्षिक है यानी कि बायनियल है। इंडिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका, ठीक है, थाईलैंड, इसके साथ इक्यावन देशों की नौसेनाओं ने हिस्सा लिया। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज और है जो बहुत सारे टेस्ट सीरीज में भी देखने को मिला, उसका नाम है सदा तनसिक, सदा तनसिक, ठीक है। जिसने करंट अफेयर्स पहले पढ़ रखी होगी, चाहे स्पीडी या कोई और गौरव सर की क्लास की होगी, तो उसमें भी आपको मिल गया होगा तदा तनसिक। किसके किसके मध्य हुआ? तो भारत और सऊदी अरेबिया के मध्य ये सदा तनसिक हुआ। कहाँ पर हुआ? तो राजस्थान में संपन्न हुआ, ठीक है। अपनी तरह का पहला युद्धाभ्यास था। अभ्यास खंजर किसके साथ होता है? तो किर्गिस्तान के साथ होता है। अब ये भी जो है पुराना हो गया तो इसको नहीं देखेंगे। एक और अभ्यास हुआ था जनवरी के महीने में, इसका नाम था काइजिन। काइजिन किसके साथ हुआ था? तो भारत और जापान के साथ काइजिन हुआ था, इसको नोट कर लीजिएगा। एक हुआ था डेजर्ट साइक्लोन, जिसको ऑब्जेक्टिव में कवर करा चुके हैं, भारत और यूएई के मध्य हुआ था डेजर्ट साइक्लोन, ठीक है। तो इतनी सारी जो है अभी तक युद्धाभ्यास थे। लास्ट के जो मैंने तीन बताए हैं उसको लिखा नहीं है क्योंकि वो पहले ही कवर करा चुका हूँ, ठीक है। तो अगर वो देखना है तो 500 ऑब्जेक्टिव जो घटना चक्र की थी उसमें वो चीज़ें कवर हुई हैं, उसको एक बार देख सकते हैं आप, ठीक है। और जो मंथली करंट अफेयर आया था जनवरी माह का, उसमें भी वो चीज़ कवरेज है, तो बार बार एक ही चीज़ नहीं बतानी है। अब हम लोग को बुक के अकॉर्डिंग चलते हुए देखना है कुछ परियोजनाएं और योजनाएं, ठीक है। तो योजना और परियोजना का सेक्शन देखते हैं। आज कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है कवर करा दिया जाए, इसके बाद जो भी बचेगा वो आप लोग के हवाले रहेगा, ठीक है। तो पहली ही जो योजना है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग दोनों है, ठीक है। तो नाम है इसका ड्रोन दीदी, ठीक है, ड्रोन दीदी पायलट प्रोजेक्ट, ठीक है। अब है क्या ये? ऐसा लगता है कि ड्रोन जो है दीदी लोग उड़ाएंगी, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। दो दीदी लोग बस गाड़ियाँ उड़ाएं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ड्रोन भी उड़ाएं मतलब ठीक है, वीमेन एम्पावरमेंट के तहत उन लोग को उड़ाना चाहिए। है क्या, पहले ये समझ लीजिए कि ग्रामीण महिलाओं के सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए जो आपका केंद्रीय कौशल विकास यानी कि जो स्किल डेवलपमेंट वाला डिपार्टमेंट है, उसके साथ साथ उद्योगिता मंत्र, उद्यमिता मंत्रालय जो है उसने क्या किया है, नोएडा और हैदराबाद में ड्रोन दीदी योजना के <clears throat> तहत दो पायलट परियोजनाओं के संचालन के लिए महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो कहाँ कहाँ हुआ है? नोएडा और हैदराबाद में ड्रोन दीदी योजना के तहत दो पायलट प्रोजेक्ट चलेंगे। और कौन इसमें समझौता किया है? तो महिंद्रा एंड महिंद्रा ने समझौता किया है। महिंद्रा एंड महिंद्रा ड्रोन उड़ान, डेटा विश्लेषण और ड्रोन रखरखाव जैसे कौशल में प्रशिक्षण प्रदान करेगा। यानी कि महिंद्रा एंड महिंद्रा वाले जाएंगे और जो दीदी लोग हैं, मतलब जो ग्रामीण महिलाएं हैं, उनको ड्रोन का रख रखाव, उसका मतलब उसको उड़ाने को लेकर के उड़ान और डेटा विश्लेषण को कि कैसे उसमें डेटा देखना है, अगर कैमरा लगा हुआ है तो अपने सेल फोन में या जो भी डिवाइस होगी उस सबको देखना, सेव करना, इस सब में कौशल प्रशिक्षण देंगे उन लोगों को, स्किल डेवलपमेंट देंगे, ठीक है। ये जो स्टार्ट किया है नमो ड्रोन दीदी योजना का शुभारंभ, वो नरेंद्र मोदी ने 11 मार्च 2024 को भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली में नमो ड्रोन दीदी योजना का शुभारंभ किया था, ठीक है। तो ये पॉइंट भी एक याद रखेंगे, अभी मैं कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें से लिख देता हूँ, ठीक है। तो अब ये न्यूज़ बस इतनी ही थी कि ड्रोन दीदी पायलट प्रोजेक्ट जो है कहाँ कहाँ स्टार्ट हुआ है, तो पहला स्थान है नोएडा, दूसरा स्थान स्थान है हैदराबाद, ठीक है। इसके बाद किसके लिए है ये, तो ग्रामीण महिला सशक्तिकरण, ठीक है ना, ग्रामीण महिला सशक्तिकरण के लिए है ये, ठीक है। कौन समझौता किया है, तो Mahindra and Mahindra, M and M मैं लिख रहा हूं इसमें, महिंद्रा एंड महिंद्रा जो है उसने समझौता किया है। इसमें क्या होगा, जो ग्रामीण महिलाएं हैं उसमें ड्रोन उड़ाना, ठीक है ना, ड्रोन फ्लाइट, तो ग्रामीण महिला को क्या क्या सिखा रहे हैं, ड्रोन फ्लाइट उड़ाना सिखा रहे हैं, डेटा विश्लेषण यानी कि डेटा को कलेक्ट करना या विश्लेषण करना, जो भी इंग्लिश होता हो, अभी याद नहीं आ रहा है मुझे, ठीक है। और तीसरा है ड्रोन का रख रखाव कैसे करेंगे, ऐसा ना हो कि उसमें पानी वानी में डाल के ख़राब कर दें लोग, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें जो है समझाई जाएंगी। चलिए अगला इसमें देख लेते हैं, एक जो और पॉइंट था वो पॉइंट ये था, 11 मार्च 2024 को नमो ड्रोन दीदी योजना का शुभारंभ किया था। 11 मार्च 2024 को नमो ड्रोन दीदी योजना, नमो का मतलब है नरेंद्र मोदी जी ने शुरू किया था, ठीक है। कहाँ से, तो पूसा जो है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली, वहाँ से। अगला कौन सा स्कीम है, एक पेड़ माँ के नाम, तो काफ़ी ज़्यादा फेमस है ये, ठीक है। एक पेड़ माँ के नाम, याद रखिएगा, हो सकता है आपको एग्जामिनेशन में ये देखने को मिल जाए, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता चल रहा है कि एक पेड़ माँ के नाम यानी कि पेड़ वेड़ लगाने की बात है, उसी दिन यानी कि 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। उसी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ने लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूक करने के लिए एक पेड़ माँ के नाम अभियान की शुरुआत की। इसके तहत उन्होंने नई दिल्ली में बुद्ध जयंती पार्क में पीपल का पौधा लगाया। तो किसने लगाया? नरेंद्र मोदी ने लगाया, 5 जून को लगाया। कहाँ लगाया? तो Buddha Jayanti park new Delhi, ND लिखा हूं मैं, ठीक है ना, न्यू दिल्ली, ठीक है, पीपल का पौधा लगाया, ठीक है। इसका उद्देश्य ये है कि देश भर में पौधारोपण के प्रति लोगों को जागरूक करना है, जिससे कि जो ग्लोबल वार्मिंग है उससे निपटा जा सके। टोटल इसमें टारगेट क्या किया गया है कि सितंबर 2024 तक 80 करोड़ पेड़ और मार्च 2025 तक 140 करोड़ पेड़ लगाएगी सरकार और इसके लिए संपूर्ण सरकार और संपूर्ण समाज नीति का पालन किया जाएगा। तो कौन सी दो नीतियां पालन की जाएंगी? तो पहली नीति है संपूर्ण सरकार संपूर्ण समाज, ठीक है, ये दो नीतियां फॉलो की जाएंगी। राष्ट्रीय फॉरेंसिक अवसंरचना संवर्धन योजना, अगली जो न्यूज़ है वो है कि 19 जून 2024 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बाईस सौ चौवन दशमलव चार तीन करोड़ रुपए के कुल वित्तीय परिव्यय के साथ केंद्र क्षेत्र योजना राष्ट्रीय फॉरेंसिक अवसंरचना संवर्धन योजना, जिसको एन एफ आई ई एस कहते हैं, उसके लिए गृह मंत्रालय ने जो है प्रस्ताव को मंजूरी दी है। ये एक केंद्र क्षेत्र की योजना है जिसका वित्तीय परिव्यय 2024-25 से लेकर के 2028-29 तक की अवधि के लिए टोटल दो हज़ार दो सौ चौवन दशमलव चार तीन करोड़ रुपए है। इसका जो उद्देश्य है वो ये है कि जो फॉरेंसिक बुनियादी ढांचा है देश में उसको मजबूत करना है। देश के राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय के परिसर की स्थापना होगी। इसके अंतर्गत देश में केंद्रीय फॉरेंसिक विज्ञान प्रयोगशालाओं की स्थापना होगी और एफ एन एफ एस यू के दिल्ली परिसर के वर्तमान बुनियादी ढांचे का समर्थन किया जाएगा। ठीक है, तो ये न्यूज़ भी हम लोग थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। क्या नाम है इस न्यूज़ का नाम? तो राष्ट्रीय फॉरेंसिक अवसंरचना, राष्ट्रीय फॉरेंसिक अवसंरचना संवर्धन योजना। ठीक है, कितना रुपए अलॉट हुआ है? दो हज़ार दो सौ चौवन दशमलव चार तीन करोड़ रुपए। ठीक है, कब तक के लिए? तो 2024-25 से लेकर के दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस तक के लिए। ठीक है, इतना रुपए जो है मंजूर हुआ है। और ये जो एन एफ आई ई एस है, यानी कि national forensic infrastructure enhancement scheme, national forensic infrastructure enhancement scheme, इसके लिए कई सारी चीज़ें हैं कि देश में राष्ट्रीय फॉरेंसिक विद्या विद्यालय स्टार्ट होगा, जिसको बोल रहा है नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी। ठीक है, national forensic science university start हो रहा है। दूसरा सी एफ एस एल स्टार्ट होगा, यानी कि सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी। ठीक है, तो ये लेबोरेटरी है और ये यूनिवर्सिटी है, याद रखना है। ठीक है ना, तो ये स्टार्ट होगा। और तीसरी चीज है जो एन एफ एस यू है दिल्ली में, उसके वर्तमान बुनियादी ढांचे का संवर्धन किया जाएगा। ठीक है, इसके बारे में ज़्यादा कुछ और नहीं जानना है, बस इतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अगला है स्कूल ऑन व्हील्स पहल। क्या नाम है? स्कूल ऑन व्हील्स पहल।
ठीक है, स्कूल ऑन व्हील्स पहल क्या है? तो मणिपुर की राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके, उन्होंने 5 मई 2024 को बाल विद्या परिसर मणिपुर में स्कूल ऑन व्हील्स पहल की शुरुआत की। इसका उद्देश्य है कि जातीय हिंसा से प्रभावित राज्य में राहत शिविरों में रहने वाले छात्रों तक पहुंचकर उन्हें आवश्यक शिक्षा प्रदान करना। इसमें मणिपुर में लगभग 18,000 छात्र हैं और टोटल 480 राहत शिविर में रह रहे हैं। इस पहल के तहत पुस्तकालय, कंप्यूटर और खेल सामग्री से सुसज्जित स्कूल बस एक शिक्षक के साथ विभिन्न शिविरों का दौरा करेगी। तो schools on wheel Anusuiya Uikey जो कि मणिपुर की राज्यपाल हैं, गवर्नर है वहां की, ठीक है, इन्होंने क्या किया है, हिंसा से प्रभावित क्षेत्रों में एक बस भेजी जाएगी, ठीक है ना, ठीक है, बस भेजी जाएगी। अभी तो आदमी लगने की जगह कुछ और ही लगने लगा, ठीक है, बस समझ लो यार, यहाँ बैठा हुआ है, ठीक है ना, जिसमें क्या रहेगा, स्पोर्ट्स आइटम, वन टीचर, ठीक है ना। कितने लोगों के लिए ऐसा किया जा रहा है, तो टोटल 18,000 बच्चे हैं जो कि 480 कैंप में रह रहे हैं। तो ये बस कहाँ जाएगी, कैंप के बाहर जाएगी और इनकी जो है मदद की जाएगी, उनको स्पोर्ट्स आइटम और एक टीचर दिया जाएगा कि उनकी जो पढ़ाई लॉस हो रही है वो चीज़ ना हो। तो स्कूल्स ऑन व्हील काफ़ी अच्छी पहल है, इसको भी कहीं ना कहीं मेंस के आंसर राइटिंग के दौरान कोट किया जा सकता है। पीएम मत्स्य किसान समृद्धि योजना की उपयोजना को सरकार की मंजूरी मिली है। जो पीएम मत्स्य किसान योजना थी या किसान समृद्धि योजना थी, उसकी एक उप योजना को सरकार की मंजूरी अभी हाल ही में मिली है। मत्स्य पालन क्षेत्र को लेकर के, यानी कि जो पिसी कल्चर होता है, मत्स्य पालन है, उसको लेकर के प्रधानमंत्री ने मत्स्य संपदा योजना स्टार्ट की थी, उसी की एक उप योजना है प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना। 8 फरवरी 2024 को इसकी मंजूरी मिली है। इसका उद्देश्य है मत्स्य पालन क्षेत्र से मत्स्य पालन क्षेत्र को औपचारिक बना देंगे ये लोग, ठीक है, और मत्स्य पालन से जुड़े सूक्ष्म एवं लघु जो उद्योग हैं या उद्यम है, यानी कि एमएसएमईज जो डायरेक्टली आपके इन्फ्लुएंस करते हैं या जुड़े हुए हैं आपके मछली के पालन से, उसको जो है समर्थन देंगे। कुल 6000 करोड़ रुपए 4 वर्षों में इसको रखे गए हैं, ठीक। तो सीधे बस नाम ये याद रखिए कि इसका जो नाम है वो लिख लीजिए, पीएम मत्स्य किसान समृद्धि उपयोजना। कितना रुपया दिया जाएगा? तो 6000 करोड़ रुपया मिलेगा, ठीक है। किससे किससे मिल रहा है दोस्तों? तो 3000 करोड़ रुपया जो है वो आपका डायरेक्टली वर्ल्ड बैंक देगी। इसमें से तीन, दो पार्ट में बांट दीजिए, 3000 करोड़ रुपया वर्ल्ड बैंक, डब्ल्यू बी से मैंने लिख दिया वर्ल्ड बैंक, और 3000 करोड़ रुपया जो है ये आपका निजी क्षेत्र को से दिया जाएगा, ठीक है। उद्देश्य क्या है कि मछली पालन को बढ़ावा देना है और एमएसएमई जो भी मछली पालन से रिलेटेड है उनको बढ़ावा देना है, ठीक है। कितने वर्षों के लिए लागू की गई है? तो चार वर्षों के लिए इतना पैसा दिया जाएगा, चार वर्षों के लिए लागू की गई है। इससे अनुमान भी लगाया गया है कि महिलाओं को भी काफ़ी रोजगार मिलेगा, लगभग एक दशमलव सात लाख नई नौकरियों का सृजन होगा जिसमें महिलाएं भी शामिल होंगी। अगला है पृथ्वी विज्ञान योजना, जिसका नाम ही है पृथ्वी, पृथ्वी विज्ञान योजना, इसका नाम है, ठीक है, पृथ्वी। तो ये भी जनवरी में ही शुरू हुई थी। पृथ्वी विज्ञान योजना को मंजूर किया गया नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में और 2021 से 26 तक की योजना है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, 2021 से 26 तक की योजना है। इसके साथ इसमें चार हज़ार सात सौ संतानवे करोड़ रुपए की कुल जो है अनुमानित लागत व्यय जो है इसमें किया गया है। इससे ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं जाननी है, बस थोड़ी बहुत चीज़ें आप जान सकते हैं कि इस योजना में वर्तमान में चल रही जो पांच उप योजनाएं हैं, वायुमंडल और जलवायु अनुसंधान प्रारूप निरीक्षण प्रणाली और सेवाएं, जिसको एक्रॉस बोल रहे हैं, महासागर सेवाएं, प्रारूप अनुप्रयोग संसाधन और प्रौद्योगिकी जिसको ओ स्मार्ट बोल रहे हैं, ध्रुवीय विज्ञान और क्रायोस्फेयर अनुसंधान पेसर, भूकंप विज्ञान और भूविज्ञान सेज तथा अनुसंधान, शिक्षा प्रशिक्षण और आउटरीच जिसको रीच आउट बोल रहे हैं, इन सारी योजनाओं को शामिल किया गया है। तो पृथ्वी विज्ञान योजना यानी कि पृथ्वी में किसको किसको शामिल किया गया है, बस मैं निम उसके एब्रीवेशन में लिख दे रहा हूं। एक्रॉस को शामिल किया गया है, ठीक है, ओ स्मार्ट को शामिल किया गया है, पेसर को शामिल किया गया है, ठीक है, तीन हो गया। चौथा है सेज को शामिल किया गया है और रीच आउट को शामिल किया गया है, ठीक है। मुख्य उद्देश्य यह है कि पृथ्वी प्रणाली और परिवर्तन के महत्वपूर्ण जो संकेत हैं उनको रिकॉर्ड करना है, वायुमंडल, महासागर, भूमंडल, क्रायोस्फीयर और ठोस पृथ्वी के दीर्घकालिक निरीक्षण का संवर्धन और रखरखाव। मतलब कुल मिलाकर के ऐसे समझ लो कि जो भी पृथ्वी योजना है या उसकी उपयोजनाएं हैं वो पृथ्वी में होने वाले किसी भी तरह के परिवर्तन को, जो भी बायोस्फीयर में परिवर्तन हो रहा है, बायोस्फीयर का मतलब है चाहे वो हाइड्रो में हो रहा है, चाहे एटमॉस्फेयर में हो रहा है या फिर लिथोस्फीयर में हो रहा है, इन तीनों तरह मतलब इन तीनों स्फीयर्स में ही जो भी परिवर्तन हो रहा है उनको जो है ऑब्जर्व करेगा माइन्यूटली लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। अगला जो है प्रधानमंत्री सूर्य घर योजना, काफ़ी ज़्यादा जो है एकदम सबके जबान पर आ चुका है, तो एग्जामिनेशन में पूछने की जो प्रोबेबिलिटी वो घट गई, मतलब अब ये नहीं पूछा जाएगा। मैं ऐसे खुले तौर पर बोल रहा हूँ कि बहुत कम चांसेस हैं कि पीएम सूर्य घर पूछा जाए, क्योंकि एग्जामिनेशन में वो थोड़े पूछता है जो सबको आ रहा है कि भाई सब लोग सोलर पैनल लगवा रहे हैं, एक करोड़ लोग लगवाएंगे छतों पर, सबको पता है। तो पीएम सूर्य घर, अब ये न्यूज़ पुरानी हो गई, ये योजना जो है मुफ्त बिजली योजना, ठीक है ना। तो पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना अब चूंकि दिया हुआ है तो चीजें बता देता हूं। कब स्टार्ट हुआ था, तो 22 जनवरी को स्टार्ट हुआ, जिस दिन राज तिलक हुआ था, मतलब राजाभिषेक हुआ या वो कह सकते हो कि इनॉग्रेशन हुआ राम राम मंदिर का अयोध्या में, ठीक है। तो 22 जनवरी 2024 को शुरू हुआ, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना की घोषणा हुई। अब प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के नाम से 13 फरवरी से इसको शुरू किया गया है। तो ये शुरू हुआ 22 जनवरी को प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना, ठीक है, और 13 फरवरी को जो है ये वाली योजना प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना शुरू की गई, ठीक है। इसमें ये है कि जो भी नवीकरणीय ऊर्जा है, रीन्यूएबल एनर्जी है या अक्षय ऊर्जा है, उसके लक्ष्यों को बढ़ावा देना है और घरों के लिए बिजली बिल को कम करना है। प्रधानमंत्री के अनुसार इस योजना के तहत पचहत्तर हजार करोड़ रुपए जो है से अधिक का निवेश किया जाएगा, ठीक है। अब इस योजना में यह भी है कि लोगों के बैंक खातों में सीधे सब्सिडी दी जाएगी और मिलने वाली जो पर्याप्त सब्सिडी है उसमें भारी रियायतें हैं। बैंक ऋण तक केंद्र सरकार सुनिश्चित करेगी, मतलब अगर आपको ऋण चाहिए तो वो भी केंद्र सरकार जो है डिसाइड कर लेगी। योजना के अनुसार यह है कि छत पर अगर आप सौर प्रणाली लगा लेते हो तो हर महीने 300 यूनिट बिजली तक निःशुल्क प्राप्त कर सकते हो। इससे देश के एक करोड़ परिवार एक वर्ष में 17 से अट्ठारह हजार करोड़ रुपए की बचत करेंगे। साथ ही अतिरिक्त बिजली की आपूर्ति जो है बिजली की वितरण कंपनियों को कर सकेंगे। मतलब कुल मिला के ऐसे समझो कि 300 यूनिट आपके लिए फ्री है, पहले तो ये हो गया बिजली। अगर आप ऊपर काफ़ी ज़्यादा उपजा लेते हो बिजली, या आपके सोलर पैनल में काफ़ी ज़्यादा बिजली जो है, तो इसका टोटल टारगेट जो है इस योजना का लक्ष्य है कि एक करोड़ घरों की छतों पर जो है सौर ऊर्जा प्रणाली स्थापित कर की जाएगी, ठीक है। इसके बाद ये बात जाननी है कि एक दशमलव दो लाख करोड़ रुपए का दो kilowatt roof top solar panel मात्र तीस हज़ार रुपये में लगवाया जा सकता है। योजना पर पचहत्तर प्रतिशत केंद्र और राज्य सरकार की सब्सिडी अनुदान करेगी। यह योजना भारत में मौजूद रूफ टॉप सोलर कार्यक्रम के तहत 2022 तक 40 गीगावाट रूफ टॉप सौर क्षमता के अपने प्रारंभिक लक्ष्य से चूक जाने के बाद आई है, ठीक है। मुझे लगता है कि यहाँ पर इस लेक्चर को ख़त्म करना पड़ेगा और जो अगला सेक्शन है आयोग और समिति का वो हम लोग नेक्स्ट डे देख लेंगे। तो एक लेक्चर और मुझे लगता है कि बनाना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी बड़ा हो रहा है और मैं चाहता हूँ कि आज शाम तक आप लोग इस लेक्चर को देख लें रविवार को, ठीक है। तो मैं एक लेक्चर जल्दी ही कल या परसों में ही निश्चित रूप से लेकर के आ जाऊंगा जिसमें ये आयोग समिति और अन्य चीज़ें कवर कर ली जाएंगी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।